वेलकम बच्चों, आज हम लोग maths के jeemains का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, Permutations and Combination का। ठीक है, इसमें क्या दिया हुआ है कि the number of ways of selecting two numbers A and B such that A belongs to 246 dot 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 100 and B belongs to 135 to 99 such that 2 is the remainder when A plus B is divided by 23। ठीक है ना, यानी सबसे पहले तो दो सेट दिया हुआ है, एक ये देखिए इवन नंबर का है अप टू 100 और ये ऑड नंबर का है अप टू 100। ठीक है ना, यानी एक सेट आपका ये है 2466 से लेकर 100 तक, है ना, और दूसरा सेट ऑड नंबर का है 135 से लेकर 99 तक। ठीक है, और इसमें से अपन एक नंबर सेलेक्ट कर रहे हैं ए और इससे सेलेक्ट कर रहे हैं बी। ठीक है, और इस तरह से सेलेक्ट किया जा रहा है कि ए प्लस बी को जब 23 से डिवाइड करेंगे, इस डिवाइडेड बाय 23, तो 2 इज़ द रिमाइंडर, यानी ए प्लस बी किस फॉर्म का होगा, 23 इंटू सम मल्टीपल एक्स, तो दो रिमाइंडर बच जाएगा। इस फॉर्म का है ए प्लस बी। तो पूछ रहा है कि कितने तरीके से ए और बी चुना जा सकता है। ठीक है ना, तो ये है आपका क्वेश्चन, सिंपल सा ही क्वेश्चन है बच्चों। तो अगला स्टेप क्या होगा, क्वेश्चन तो हम समझ गए, तो अगला स्टेप फिर हो जाता है ऑब्जर्वेशन। अब हम लोग करेंगे ऑब्जर्वेशन। कोई भी क्वेश्चन ऐसे ही बनता है भैया, पहले क्वेश्चन पढ़िए, फिर क्वेश्चन समझिए, फिर क्वेश्चन से ऑब्जर्वेशन निकालिए, फिर आप अपना स्ट्रैटेजी बनाइए। एक बार ऑब्जर्वेशन सही हो गया तो सॉल्यूशन आ जाएगा स्ट्रैटेजी निकालने के बाद। physics ऐसे ही आगे बढ़ता है, ठीक है ना, तो maths भी physics की तरह सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखिए पहला ऑब्जर्वेशन क्या है, एक ऑब्जर्वेशन तो हमने कर लिया, ये इवन नंबर है, तो ए क्या होगा, इवन नंबर होगा, है ना, इवन नंबर के सेट से सेलेक्ट कर रहे हैं ए को, और बी क्या है, ऑड नंबर है, क्योंकि ऑड नंबर के सेट से सेलेक्ट कर रहे हैं। तो ए प्लस बी क्या होगा, ए इवन है बी ऑड है, तो ए प्लस बी क्या होगा, ऑड हो जाएगा। तो लेफ्ट हैंड साइड देखिए ऑड है, ठीक है ना, तो राइट हैंड साइड को भी ऑड तो होना पड़ेगा इक्वल होने के लिए, ठीक है ना। तो वो ऑड तभी होगा जब एक्स ऑड हो, क्योंकि ये इवन है तो इवन प्लस इवन इवन हो जाता है, तो मल्टीप्लाई में यहाँ पे ऑड होना ज़रूरी है, ठीक है ना। अगर इवन हो जाएगा तो ये इसका मल्टीपल इवन हो जाएगा और इवन प्लस इवन इवन हो जाएगा। यानी एक ऑब्जर्वेशन जो आपका निकल के आ रहा है वो क्या आ रहा है, एक्स जो है मस्ट बी ऑड।
ठीक है। आर एच एस को ऑड होने के लिए x को ऑड होना पड़ेगा, यानी x हो सकता है वन, ठीक है ना, ज़ीरो नहीं होगा, ज़ीरो होगा तो ये टू हो जाएगा, तो ये टू तो कभी हो नहीं सकता। X हो सकता है वन तो आर एच एस हो सकता है आपका पच्चीस, x दो नहीं होगा भैया, x हो सकता है तीन तो आर एच एस हो जाएगा आपका सेवेंटी वन, x हो सकता है पाँच तो आर एच एस हो जाएगा one hundred seventeen, x six नहीं हो सकता, x हो सकता है सेवन तो आर एच एस हो जाएगा वन सिक्सटी थ्री, ठीक है, निकाल के देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है। X हो सकता है नाइन तो आर एच एस क्या हो जाएगा दो सौ नौ, उसी तरह चलता जाएगा। तो ये पहले ऑब्जर्वेशन से अपने को आर एच एस की वैल्यूज़ ये सब मिल गए, ठीक है। दूसरा ऑब्जर्वेशन देखिए, ए प्लस बी की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है जब ए भी मैक्सिमम हो और बी भी मैक्सिमम हो, यानी ए हमने चुन लिया एक सौ, बी चुन लिया निन्यानवे, तो ए प्लस बी की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है एक सौ निन्यानवे, ठीक है ना। तो आर एच एस को भी या तो एक सौ निन्यानवे या उससे छोटा होना पड़ेगा, यानी आर एच एस की ये पॉसिबल वैल्यू हो सकती है, ये नहीं ले सकते अपन क्योंकि दो सौ सात कभी ए प्लस बी हो नहीं सकता। तो यानी आर एच एस की वैल्यू हो सकती है पच्चीस, इकहत्तर, एक सौ सत्रह, एक सौ तिरसठ। तो इसके लिए कितने वेज हैं ए और बी चुनने के, ये अपने को कैलकुलेट करना है, ठीक है ना। यानी वन से लेकर सेवन तक एक्स हो सकता है ओनली ऑड, और उसके लिए कितने तरीके हैं ए और बी सिलेक्ट करने का, वो अपन काउंट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये अपना दो ऑब्जर्वेशन हो गया, ठीक है। X must be odd and x can be up to seven, ठीक है ना, तभी एक सौ निन्यानवे तक जाएगा। तो ये दो ऑब्जर्वेशन कर लिए तो अपने को आर एच एस का वैल्यू मिल गया और आर एच एस का वैल्यू मिल गया। तो अब हमें पता चल गया कि पच्चीस है, ए प्लस बी को पच्चीस लाना है तो कितने तरीके से ए और बी सिलेक्ट होंगे। उसी तरह ए प्लस बी को इकहत्तर लाना है तो कितने तरीके से ए और बी सिलेक्ट कर सकते हैं। सिंपल काउंट कर लेंगे इन चारों के लिए, जोड़ देंगे, आंसर आ जाएगा। तो स्ट्रैटेजी आ गई। अब अगला स्टेप क्या है, आंसर निकालना। तो निकालते हैं आंसर। देखिए अपने को चाहिए क्या, ए प्लस बी को पच्चीस लाना है, तो ए की सबसे छोटी वैल्यू क्या सिलेक्ट कर सकते हैं अपन, मान लीजिए दो, ठीक है, दो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बी को क्या लाना होगा, बी अपन ले सकते हैं तेईस, ठीक है। उसी तरह ए को फोर सेलेक्ट करेंगे तो बी सेलेक्ट करेंगे इक्कीस, वो भी अवेलेबल है। तो इसी तरह चलते जाएगा अपना, ठीक है। दो तेईस का एक जोड़ा होगा, फोर ट्वेंटी वन का दूसरा जोड़ा होगा ए और बी का, उसी तरह सिक्स नाइनटीन का तीसरा जोड़ा होगा। देखिए ये टू टू में बढ़ रहा है अपन, क्योंकि टू टू में बढ़ता हुआ मिल रहा है। उसी तरह मैक्सिमम अपन जा सकते हैं ट्वेंटी फोर तक, तो बी क्या होगा वन, चौबीस एक पच्चीस। तो इतने पेयर पॉसिबल हैं ए और बी के, ठीक है, जिससे ए प्लस बी पच्चीस मिल जाएगा। यानी अपन कहाँ से कहाँ तक जा रहे हैं, दो से लेकर चौबीस, ठीक है। तो कितना तरीका हो गया ये ए बी चुनने का, तो ये आपका हो जाएगा बारह।
ठीक है ना। ए पी से सिंपल निकाल लीजिए। लास्ट टर्म आपका 24 है, फर्स्ट टर्म 2 है, plus n minus one into common difference जो 2 है, ठीक है ना। तो ये क्या हो गया, 24 में से 2 गया 22, 22 बाई दो ग्यारह प्लस एक बारह, एन की वैल्यू आ गई 12, यानी 12 ऐसे ऐसे टर्म है, यानी 12 ways of selecting A and B such that A plus B is 25, ठीक है ना। क्योंकि अगर ए टू सेलेक्ट हो गया है तो दूसरे पेयर पे ऑप्शन नहीं है अपने को, 2 है तो ये 23 ही हो सकता है। तो चॉइस एक ही पे अवेलेबल है, या तो ए पे जोड़िए या फिर बी पे जोड़िए, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। तो ए प्लस बी को 25 होने के लिए कितने तरीके मिल गए, 12। अगला ए प्लस बी हो सकता है आपका 71, ठीक है ना। तो पहला मान लीजिए ए को हमने सेलेक्ट कर लिया 2 सबसे छोटा, तो बी क्या चाहिए होगा 69। तो देख लीजिए बस कि 69 अवेलेबल है, अवेलेबल है, 99 तक है तो 69 हो गया। उसी तरह 4 तो ये 67 हो गया, और इसी तरह डॉट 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 अपन चलते जाएंगे। लास्ट टर्म क्या होगा, देखिए इवेंट सेलेक्ट करना है, यानी 70 ले लीजिए, तो ये बी वन हो गया, ठीक है ना, यानी इतने हो सकते हैं। तो ये कितना होगा, ये हो जाएगा 35, 70 बाई दो सीधा 35, वही आ जाएगा एपी के फॉर्मूले से भी, ठीक है ना। अब देखिए 71 का तो काउंट कर लिया, अब अगला काउंट करते हैं 117 के लिए। इसमें एक कैच है, इसमें कैच क्या है, इसमें कैच ये है कि अगर मान लीजिए ए टू सेलेक्ट करते हैं तो बी कितना चाहिए होगा, 115। लेकिन क्या एक बी 115 हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि बी की मैक्सिमम वैल्यू 99 ही हो सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे बी की मैक्सिमम वैल्यू 99 ही हो सकती है। तो मान लीजिए हमने 99 सेलेक्ट कर लिया, तो ए को कितना होना पड़ेगा ताकि 117 पहुंच जाए, 18। तो यहाँ फर्स्ट टर्म 18 होगा, ठीक है ना। उसके बाद 20, तो ये हो सकता है 97, और ऐसे ही घटता चला जाएगा। फाइनली सबसे छोटा वैल्यू क्या ले सकते हैं, क्या इसको 1 ले सकते हैं? 1 नहीं ले सकते क्योंकि ये 116 नहीं हो सकता, तो ये मैक-, मैक्सिमम 100 तक जा सकता है। तो ये कितना होगा उस केस में, 17। तो ये हो गया 18 से लेकर 100 तक जा सकता है ए, तो बी हो जाएगा 99 से 17। तो कितने वे से ए और बी सिलेक्ट कर सकते हैं, इसके लिए नंबर ऑफ टर्म्स काउंट करने होंगे। तो काउंट कर लेते हैं ए को मानते हुए ही, यानी 100 is equals to eighteen plus N minus one into D two. सौ में से 18 गया तो ये हो जाएगा 82, ये 2 नीचे आ गया by two is equals to N minus one, यानी एन की वैल्यू क्या हो गई 41 प्लस 1 42, ठीक है ना। यानी 42 तरीके हैं बच्चों जिस ए और बी सेलेक्ट करने के कि सम आ जाए 117, ठीक है ना।
उसी तरह अगला अपने को क्या लाना है, 163। तो इसके लिए क्या क्या हो सकता है कॉम्बिनेशन ए और बी का। देखिए बी की मैक्सिमम वैल्यू अपन ले सकते हैं 99, तो ए क्या होना पड़ेगा 64, है ना, तभी दोनों का सम 163 होगा। अब दो दो बढ़ाते जाइए, ए की मैक्सिमम वैल्यू ले सकते हैं 100, तो बी लेना होगा 63, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे कितने टर्म्स हैं निकाल लीजिए। लास्ट टर्म है 100, फर्स्ट टर्म है 64 plus N minus one into D two, यानी 100 में से चौंसठ गया छत्तीस बाई दो plus one is equal to N, N is equal to nineteen, यानी 19 तरीके हैं, ठीक है, ए बी सेलेक्ट करने के लिए such that A plus B 163 हो। अब आंसर क्या हो जाएगा, इन सब का सम। तो सम ले लीजिए, पाँच दो सात दो नौ नौ अट्ठारह, हाथ में रहा एक, तीन एक चार चार आठ एक नौ एक दस, एक सौ आठ, यानी सी होगा आंसर। तो सिंपल सा काउंटिंग का क्वेश्चन था बच्चों, ज़्यादा कुछ था नहीं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।